Job profile of junior and senior translator in central government of India. आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे कि जूनियर और सीनियर हिंदी ट्रांसलेटर की कैसी जॉब होती है और क्या-क्या आपको सुविधाएं मिलती है, कितनी आपको सैलरी मिलती है, वो सब कुछ बताएंगे। आपको पता होगा कि हम बहुत साल से वीडियो बना रहे हैं, लेकिन कोई ऐसी वीडियो नहीं बनाई गई है कि जिसमें आपको पता चले कि ट्रांसलेटर का कार्य क्या होता है, क्या इनको करना पड़ता है, कितनी इनकी सैलरी होती है, कौन-कौन से इनको अलाउंस मिलते हैं। तो इस वीडियो में हम सब कुछ जानेंगे। तो देख लेते हैं Highlights क्या हैं, Office Hours आपको बताएंगे, Leaves and Holidays की बात करेंगे और उनके टाइप्स करेंगे कौन-कौन से होते हैं, उसके बाद में अलाउंस देखेंगे और उनके टाइप्स करेंगे। फिर आते हैं आपके डिडक्शन, क्या-क्या आपका कटता है आपकी सैलरी से, और फिर junior Translator की कितनी सैलरी होती है, सीनियर की कितनी होती है ज्वाइनिंग पे, उसके बाद में इंक्रीमेंट कितने लगते हैं। पहला इंक्रीमेंट 1 जुलाई को लगता है या 1 जनवरी को लगता है, और 1 जनवरी को लगता है तो वह कैसे लगेगा। उसके बाद आता है Probation Period, वो कितने साल का होता है, क्या होता है, और प्रमोशन आपके कितने होते हैं और हाईएस्ट प्रमोशन आपका क्या हो सकता है। तो इस वीडियो में हम ये सारी बातें डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए शुरू कर देते हैं। सबसे पहले आपका आता है ऑफिस या फिर आप कहेंगे वर्किंग आवर्स। ये आपका जो कार्यालय का समय होता है वो सुबह के 9 से शाम 5:30 बजे तक होता है, और आपका जो लंच होता है 1 से 1:30 बजे होता है। अगर आपका कार्यालय का समय होता है 9:30 से 6 बजे तक शाम के, तो आपका लंच हो जाएगा 1:30 बजे से 2 बजे तक, यानी कि आधे घंटे का आपको लंच मिलता है। इसके बाद आपके आते हैं Holidays. तो Holidays की बात करें तो आपकी जो छुट्टी होती है हर शनिवार और रविवार को होती है, आपकी पोस्टिंग चाहे कहीं भी हो, और रिस्ट्रिक्टेड हॉलीडे होते हैं उनकी भी होती है। और इसके साथ साथ सेंट्रल गवर्नमेंट के जितने सारे हॉलीडे होते हैं जैसे होली, दिवाली, 2 अक्टूबर, 15 अगस्त, 26 जनवरी, इन सब की छुट्टियां होती है। सबसे अच्छी बात यह है कि शनिवार और रविवार की छुट्टी होती है। अब चलते हैं और आपको बताते हैं कि Leaves क्या-क्या होती हैं। तो लीव आपकी जो होती हैं सबसे पहले आती है अर्न्ड लीव, ये सभी जानते हैं इसको, 2-3 लीव जो है मुख्य होती है। ये 30 लीव आपको मिलती है। 15 प्लस 15 का अर्थ ये है कि पहले हाफ में, साल के पहले हाफ में, यानी कि पहले 6 महीने आप 15 छुट्टी ले सकते हो, बाद के 6 महीने 15 ले सकते हैं, टोटल आपको 30 मिल सकती हैं। और can be added up to 300, इसका अर्थ ये है कि आपका जब रिटायरमेंट होंगे तो तीस, 300 छुट्टी आप ऐड कर सकते हो। मान लो आपने इस साल कोई छुट्टी नहीं ली इनमें से, अर्न्ड लीव में से, तो आपकी 30 की 30 छुट्टी बच जाएंगी। मैक्सिमम आप अपने अकाउंट में 300 छुट्टी ऐड कर सकते हो, और जब आप रिटायरमेंट आते हैं आपकी, तो उस टाइम का बेसिक DA वगैरह जो लगा के इन छुट्टियों के हिसाब से उस टाइम की जो आपकी सैलरी होती है वो आपको मिल जाती है। इसकी इंक्लूड हॉलीडे का अर्थ ये है कि जब आप छुट्टी लेके आएंगे, मान लो आपने 10 दिन की छुट्टी ले ली, तो अगर उसमें बीच में कोई छुट्टी आ गई, मान लो दिवाली आ गई या फिर शनिवार रविवार आ गया, तो वो छुट्टी इसमें काउंट हो जाएगी, इंक्लूड हो जाएगी। इसके आगे आती है CL, casual <clears throat> leave, एक कम्यूटेड लीव भी होती है सीएल, वो अलग होती है।
तो ये आठ मिलती हैं हर साल और बारह मिलती हैं पीडब्ल्यूबीडी कैंडिडेट्स को, उन्होंने एम्प्लॉयज़ को, उन्होंने इसके लिए रिक्वेस्ट की थी तो एक्सेप्ट कर ली गई बाद में। और इसमें अच्छी बात यह है कि हॉलीडे जो होते हैं बीच में शनिवार रविवार या कोई सरकारी छुट्टी पड़ती है वो काउंट नहीं होती, तो ये आपको आठ मिलती हैं हर साल। तो ये कहीं पे भी ऐड नहीं होती, साल के एंड में लैप्स हो जाती है, ख़त्म हो जाती हैं। फिर आता है आपका रिस्ट्रिक्टेड Holidays आर एच, ये आपको दो मिलती हैं और ये साल के अंत में ख़त्म हो जाती हैं। रिस्ट्रिक्टेड Holidays की एक लिस्ट आती है, आप जिस स्टेट में जिस भी सिटी में काम करते हो वहाँ के हिसाब से। उदाहरण के लिए मान लो आपकी एक पोस्टिंग आ गई केरल में और वहाँ पे एक ओणम का त्यौहार मनाया जाता है, और तो आप उस त्यौहार पे छुट्टी ले सकते हो, यानी कि पाँच छः छुट्टी होती है। मान लो आपकी पोस्टिंग आ गई हरियाणा में, एक नवंबर को कहीं और छुट्टी नहीं है, लेकिन हरियाणा में छुट्टी होती है क्योंकि एक नवंबर को हरियाणा दिवस मनाया जाता है, तो आपको उस दिन की रिस्ट्रिक्टेड हॉलीडे आपको मिल जाएगा। तो ये साल में दो ले सकते हो, वैसे पाँच छः की लिस्ट आती है। आगे चलते हैं half pay leave. Half pay leave का अर्थ होता है भाई आधे अर्धवेतन छुट्टी, अर्धवैतनिक छुट्टी। ये आपको 10 प्लस दस is equal to बीस, यानी कि पहले हाफ में दस मिलेंगी, दूसरे हाफ में दस मिलेंगी, टोटल आपको बीस मिलती है। ये आप लंच से पहले या लंच के बाद में भी ले सकते हो। दूसरी बात यह है कि जो लेट आते हैं उनकी हाफ पे लगा दी जाती है। मान लो आपका टाइम है नौ बजे का ऑफिस में जाने का, आप पहुंच गए भाई दस बजे, तो अब क्या होगा, कोई फ़ायदा नहीं है क्योंकि बायोमेट्रिक वाला सिस्टम है, तो आपका आधे दिन की छुट्टी जो है वो काट ली जाएगी और जो लंच के बाद का टाइम है वो आपका आधे दिन में काउंट होगा। अब यहाँ पे allowed two times per year का क्या अर्थ है, जो लेट आते हैं ना, मान लो आप हो, आप ऑफिस में साढ़े नौ बजे का टाइम है और आप पौने दस बजे यानी कि नौ बज के पैंतालीस मिनट पे ऑफिस में पहुंच गए, तो आपके जो सीनियर है वो आपसे कहेंगे कि भाई लेट क्यों हो गए, <clears throat> मैं तो आपकी एच पी एल लगाऊंगा, हाफ पे लीव लगाऊंगा, तो आप कहेंगे कि सर ऐसी ऐसी दिक्कत हो गई थी। तो दो बार आपके जो बहाने हैं, आपके जो रीज़न है, जो भी आप कहें वो चल सकते हैं, ठीक है। दो बार वो अलाउड कर सकते, दो बार आपकी एच पी एल नहीं लगाएगा, लेकिन दो से ज़्यादा होगी तो वो लगाएगा, लेकिन ज़रूरी नहीं कि दो बार लगाए वो। अगर आपकी अच्छी बनती है या फिर वो एक अच्छे इंसान है तो फिर आपके दो कर देगा वो माफ साल में, ठीक है। अब आती है मैटरनिटी लीव, ये महिलाओं को मिलती है 180 दिन, यानी कि छः महीने की छुट्टी मिलती है और ये दो बच्चों पर मिलती है। पहला बच्चा होगा छः महीने की छुट्टी मिल जाएगी, दूसरा बच्चा होगा छः महीने की छुट्टी मिल जाएगी, ठीक है। अब इस केस में तो हो गया भाई बच्चा हो गया, लेकिन भगवान ना करे कि मिसकैरेज हो जाए या फिर किसी वजह से अबॉर्शन कराना पड़ जाए, तो वहाँ पे छः हफ्ते की छुट्टी मिलती है महिलाओं को। आगे चलते हैं पैटर्निटी लीव। अब भाई महिला को तो मिल गई, उसको बच्चा हो गया, छः महीने की छुट्टी मिल गई। अब जो पिता है उसको भी तो बच्चा हुआ है ना, तो अगर उसको छुट्टी मिलेगी तो कितने दिन की मिलती है, वो मिलती है पंद्रह दिन की, और ये छः महीने तक ले सकता है, यानी कि एक जनवरी को उसका बच्चा हुआ है तो एक से पंद्रह तक वो छुट्टी ले सकता है, या फिर जून तक, तीस जून तक वो पंद्रह दिन की लगातार छुट्टी ले सकता है। दो बच्चों की छुट्टी ले सकता है, दो बच्चों, बच्चे होने पर। दो से ज़्यादा होंगे तो उसका कोई अलाउंस वगैरह, कोई भी छुट्टी वगैरह नहीं मिलती है, क्योंकि सरकार कहती है और हम भी कहते हैं बच्चे दो ही अच्छे, ठीक है। आगे चलते हैं तो चाइल्ड केयर लीव। अब भाई बच्चे हो गए तो उनकी परवरिश भी करनी पड़ती है, तो चाइल्ड केयर लीव होती है 730 दिन आपके पूरे सर्विस पीरियड में एक महिला ले सकती है, ये महिलाओं के लिए है, ठीक है। और केवल दो बच्चे, मान लो उसका एक बच्चा हो गया, ठीक है, और वो बच्चा जब 18 साल का होगा, 18 साल का होने तक टोटल 730 दिन की अलग से छुट्टी ले सकती है कि भाई मुझे उसकी परवरिश करनी है। अब 730 दिन की कैसे लेनी है आपको, बीच बीच में दो दो चार चार महीनों की, तो वो आप जो महिला है वो खुद देखेगी कि किस तरह से लेनी है। ये दो बच्चों पे ही मिलती हैं, दो से ज़्यादा होंगे तो कोई अलाउंस नहीं मिलेगा। इसके बाद है special disability leave, S D L. Special disability leave है, मान लो किसी का, भगवान ना करे किसी का कोई एक्सीडेंट हो जाए तो 120 दिन की उसको छुट्टी मिलेगी। उसके बाद में तब तक भी ठीक नहीं होता है तो उसके बाद में फिर एच पी एल चल जाएगी, उसकी हाफ पे लीव चल जाएगी, यानी कि लगभग चार महीने की छुट्टी उसको मिलेगी। उसके बाद भी ठीक नहीं होता है तो फिर उसके आधे दिन की सैलरी काट दी जाएगी। आगे आती है स्टडी लीव, ये सबसे ज़्यादा मिलती है भाई 24 महीने, यानी कि दो साल की छुट्टी मिलती है। लेकिन जब आपकी सर्विस में पाँच साल कंप्लीट हो जाएंगे उसके बाद आप कहीं पे स्टडी कर सकते हो, तो आपको दो साल की 24 महीने की छुट्टी मिल सकती है। ये हमारी हो गई इंपॉर्टेंट लीव। बाकी जब आप कोई ऑफिस ज्वाइन करेंगे या फिर ऑलरेडी आपने कोई ऑफिस ज्वाइन किया हुआ है तो आपको पता होगा ये सारी चीज़ें। आगे चलते हैं एच आर ए। तो भाई एच आर ए देखो, अब इसको समझ लेते हैं एक्स वाई जेड सिटी क्या है। एक्स सिटी में जो एच आर ए होता है ना वो 27% होता है बेसिक पे का, और एच आर ए में कौन सी सिटी आती है जिनकी जनसंख्या 50 लाख से अधिक होती है। वर्तमान में आठ Cities हैं ऐसी, अहमदाबाद, बेंगलोर, पुणे, चेन्नई, दिल्ली, मुंबई, हैदराबाद और कोलकाता। इन आठ शहरों में जिसकी पोस्टिंग आएगी उसको 27% एच आर ए मिलेगा। इसके बाद आती है वाई सिटी, इसमें 18% बेसिक पे का मिलता है एच आर ए। ये उस शहर, मतलब इस कैटेगरी में वो शहर आते हैं जो 20 लाख से 50 लाख तक के बीच में जिनकी पॉपुलेशन है। इसमें टोटल 79 Cities आती हैं, ये आप देख सकते हैं। इनमें अगर आपकी कहीं पे पोस्टिंग है तो आपको 18% मिलेगा। अब इन दोनों टेबल्स के अलावा, यानी कि एक्स और वाई सिटी के अलावा जो बाकी की Cities बच गई उनमें अगर पोस्टिंग आपकी आती है तो आपको मिलेगा 9% बेसिक पे का, और जेड Cities जो होती हैं इनमें 20 लाख से कम पॉपुलेशन होती है, तो ये जेड Cities के अंडर में आती है। ठीक है जी, तो ये हो गया HRA का सिस्टम। आगे समझेंगे सैलरी में किस तरह से HRA काउंट होता है। फिर आता है डियरनेस अलाउंस। हाल ही में बढ़ा था डियरनेस अलाउंस, बयालीस परसेंट कर दिया गया बेसिक पे का, जुलाई में भी बढ़ सकता है, पूरे चांसेस हैं। ट्रांसपोर्ट अलाउंस अब क्या होता है, देखिए ये भी अलाउंस आपको मिलता है। ये लेवल तीन से लेवल आठ की सैलरी यानी कि जो पोस्ट होती है उनमें मिलता है। Junior Translator की लेवल सिक्स की है, सीनियर की लेवल सेवन की है, तो तीन से आठ के बीच में जितनी सारी है उनको मिलता है। टीपीटीए Cities में मिलता है छत्तीस सौ प्लस में DA ऑन टी, यानी कि छत्तीस सौ पर जितने आपका DA लगेगा वो। अब टीपीटीए Cities कौन सी है वो भी आपको बताएंगे। नंबर दो पे होता है टीपीटीए से जो अलग Cities है उनमें मिलता है अठारह सौ प्लस अठारह सौ पे DA। तो यहाँ पे हायर टीपीटीए तेरह Cities है, अहमदाबाद, बेंगलोर, चेन्नई, कोयम्बटूर, दिल्ली, गाजियाबाद, ग्रेटर मुंबई, हैदराबाद, इंदौर, जयपुर, पटना, पुणे, सूरत। इनके अलावा जो बाकी Cities हैं वहाँ पे आपको अठारह सौ मिलेगा। अगर इनमें आपकी कहीं पे पोस्टिंग आती है तो आपको छत्तीस सौ प्लस में इस पर DA मिलेगा। जो सैलरी की टेबल है वो आपको समझाएंगे, वहाँ पे आपको सारा क्लियर हो जाएगा। चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस भी मिलता है भाई, ये दो बच्चों पर ही मिलता है और एक बच्चे के लिए बाईस सौ पचास रुपये पर महीने मिलेंगे या फिर एक साल में सत्ताईस हज़ार रुपये मिलेंगे। अगर हॉस्टल में पढ़ता है तो छः हज़ार सात सौ पचास रुपये पर मंथ हॉस्टल के मिलते हैं एक बच्चे के लिए। तो ये आपके इम्पोर्टेंट अलाउंस थे। अब आते हैं आगे की मेडिकल अलाउंस पे। तो ये सौ परसेंट मिलता है आपको जितना आपका खर्चा होता है आपके फैमिली मेम्बर्स को। जब आपकी ज्वाइनिंग होती है तो आपसे लिए जाते हैं, आपके फैमिली में जो भी मेंबर्स होते हैं उनके फ़ोटो लिए जाते हैं, उनकी आईडी ली जाती है, तो उनका जो इलाज होता है वो फ्री होता है सेंटर में। फिर आता है जी special duty allowance. Special duty allowance NER के सात स्टेट हैं, तो जैसे हो गया आपका गुवाहाटी, आइजोल, शिलोंग, कोहिमा, लेह, तो यहाँ पे आपको स्पेशल ड्यूटी अलाउंस मिलता है। और जो एनआईए, ईडी वगैरह के डिपार्टमेंट में आते हैं तो उनको भी स्पेशल ड्यूटी अलाउंस मिल जाता है। दिवाली बोनस लगभग सात हज़ार के करीब मिलता है हर साल, ठीक है। अब डिडक्शन पे बात करें तो दस परसेंट आपका हर महीने कटता है आपके बेसिक पे का। टोटल आपके चौबीस परसेंट वहाँ पे जमा होते हैं जब आप रिटायर होते हैं तो उस टाइम पे आपको मिल जाता है। इसमें चौदह परसेंट गवर्नमेंट देती है, दस परसेंट आप देते हैं। टोटल आपको जो है एक महीने में आपके बेसिक पे का चौबीस परसेंट वहाँ पे इकट्ठा होता है और वो रिटायरमेंट तक इकट्ठा होता रहेगा। जब आप रिटायर होके आएंगे तो लोग कहेंगे माला माल हो गया, लेकिन उनको ये नहीं पता कि दस परसेंट इसने दिया था और चौदह परसेंट सरकार ने दिया था, वो मनी आप लेके उस टाइम पे आते हो।
दूसरा डिडक्शन है सीजीएचएस यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट हेल्थ स्कीम, ये चार सौ पचास रुपये इसके हर महीने करते हैं। भाई आपको भी बताया था कि आपका जो इलाज है वो फ्री होगा, आपके मेंबर्स, फैमिली मेंबर्स मेंबर्स का जो इलाज है वो फ्री होगा, तो चार सौ पचास रुपये आप हर महीने कटवाते हो, इसीलिए फ्री होता है। C G E G I S central government employee group insurance scheme, ये साठ रुपये हर महीने कटते हैं। आपका जो इंश्योरेंस होता है, मान लो कल को कोई दिक्कत हो गई आपको, तो इंश्योरेंस जो आपका होगा उसके साठ रुपये हर महीने आपकी सैलरी से कटते हैं। इसके अलावा ये तीन तो आपके सभी के कटेंगे। बाकी प्रोफेशनल टैक्स है, ये कुछ ही स्टेट्स में लगता है और ये मैक्सिमम पर मंथ दो सौ आठ रुपये ही कटता है। तो अब चलते हैं आगे, और ये अकॉर्डिंग टू ग्रोस सैलरी है, और ये जो स्टेट है जिनमें प्रोफेशनल टैक्स लगता है ये है आपके आंध्र प्रदेश, असम, बिहार, गुजरात, कर्नाटक, केरल, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, वेस्ट बंगाल एटसेट्रा। अब आ जाती है जी आपकी salary. First month salary of a junior translator level six group B non gazetted में आता है। और अब आपको बता देते हैं ये सेवन्थ सीपीसी का है। सेवन्थ सीपीसी का अर्थ ये है कि भाई आपका सातवां वेतन आयोग अभी लागू है, 2016 से 2025 तक रहेगा। सैलरी जो है वो चार तरह से आपको मिलती है सेंटर में। एक्स सिटी में अगर आपकी पोस्टिंग है, और वाई सिटी जो टीपीटीए में आती है, और वाई सिटी जो टीपीटीए में नहीं आती है, और जेड सिटी वो टीपीटीए में आती ही नहीं है। ठीक है, तो चार तरह से आपको सैलरी मिलती है। बेसिक पे की बात करें तो सभी सिटीज़ में आपको पैंतीस हज़ार चार सौ मिलता है junior Translator को। डियरनेस अलाउंस चौदह हज़ार आठ सौ अड़सठ मिलता है, बयालीस परसेंट है। एच आर ए सत्ताईस परसेंट है, तो भाई ये आपको एक्स सिटी में मिलेगा नौ हज़ार पाँच सौ अट्ठावन, वाई सिटी में मिलेगा टी पी टी ए जहाँ पे है, और टी पी टी ए जहाँ पे नहीं है वहाँ पे भी छः हज़ार तीन सौ बहत्तर, और जेड सिटी में आपको मिलेगा तीन हज़ार एक सौ छियासी। इसके अलावा ट्रैवलिंग अलाउंस जो है, ट्रांसपोर्ट अलाउंस, वो आपको मिलता है छत्तीस सौ एक्स और वाई टीपीटीए Cities में, और वाई सिटी जो टीपीटीए में नहीं आती है और जेड सिटी उनमें अठारह सौ मिलता है। सेम इसका जो डीए इस पे लगेगा तो छत्तीस सौ पे लगेगा बारह सौ, पंद्रह सौ बारह रुपये, और अठारह सौ का जो डियरनेस अलाउंस होगा वो आपका पड़ेगा सात सौ छप्पन रुपये, यानी कि अभी बयालीस परसेंट है उसके हिसाब से। टोटल आपकी जो सैलरी होगी एक्स सिटी में होगी चौंसठ हज़ार नौ सौ अड़तीस, वाई सिटी में होगी इकसठ हज़ार सात सौ बावन, वाई सिटी जो टीपीटीए में नहीं आती उनसठ हज़ार एक सौ छियानवे, और जेड सिटी में होगा, होगी आपकी सैलरी छप्पन हज़ार दस रुपये। अब आपके डिडक्शन भी होंगे। डिडक्शन कौन कौन से होंगे? दस परसेंट बेसिक पे का कटेगा जो आपके एनपीएस में जाएगा, पैंतीस सौ चालीस रुपये कटेंगे। डीए आपका कटेगा दस परसेंट, चौदह सौ छियासी रुपये कटेंगे पॉइंट आठ। सी जी एच एस के चार सौ पचास, सी जी जी I S के साठ रुपये, और प्रोफेशनल टैक्स ये हर एक पे नहीं लगता, कुछ पे ही लगेगा, तो इसलिए इसको इंक्लूड नहीं किया गया। आपकी जो इन हैंड सैलरी होगी, इनकम टैक्स आपका देखो, इनकम टैक्स टोटल आपके जो बेसिक एमोल्यूमेंट्स होते हैं साल में, वो जो टोटल सैलरी आपकी होती है उसका दस परसेंट आपको भरना पड़ता है। तो इनकम टैक्स लगभग लगभग आपको चालीस से पचास हज़ार पर ईयर पे करना पड़ता है। वो आपकी सैलरी पे डिपेंड करता है, एम्प्लॉय टू एम्प्लॉय डिपेंड करता है कि किस पर कितना इनकम टैक्स लगेगा। आपकी इन हैंड सैलरी आएगी भाई एक्स सिटी में उनसठ हज़ार चार सौ एक पॉइंट दो रुपये। वाई सिटी जो टीपीटीए में आती है मैंने आपको बताई थी, वहाँ पे आएगा छप्पन हज़ार दो सौ पंद्रह पॉइंट दो रुपये। वाई सिटी जो टीपीटीए में नहीं आती वहाँ पे तिरपन हज़ार छः सौ उनसठ पॉइंट दो रुपये। और जेड सिटी में जहाँ जिसकी पोस्टिंग आ गई उसको हाथ में उसके सैलरी जो पहली सैलरी आएगी पचास हज़ार चार सौ तिहत्तर पॉइंट दो रुपये। दिवाली बोनस आपको मिलता है, ये साल में एक ही बार मिलता है, ठीक है, तो इसका कुछ नहीं है। अदर अलाउंस है भाई, आपको स्टेशनरी वगैरह मिलती है, आपको जैसे डायरी हो गई, बुक्स हो गई, आप कॉपी वगैरह कर सकते हो, प्रिंट निकाल सकते हो, पेन वगैरह हो गए, पेंसिल हो गई, ये सारी चीज़ें आपको स्टेशनरी में जितना सामान आता है वो आपको फ्री में मिलता है हर डिपार्टमेंट में। कैंटीन हो गई, कैंटीन में जैसे जो डिफेंस में जाते हैं बंदे, जहाँ पे कैंटीन कार्ड बनता है, जैसे नेवी एयरफोर्स में सीनियर की भर्ती आई थी, जूनियर की भी वैकेंसी आई थी, तो वहाँ पे आपको कैंटीन की सुविधा मिलती है। और कुछ अदर स्पेशल अलाउंस भी होते हैं, स्पेशल ड्यूटी यानी कि कैसी स्टेट में आपकी पोस्टिंग आई, कैसा आपको डिपार्टमेंट मिला है, तो वो भी थोड़ा बहुत वेरी करता है। अब सीनियर की सैलरी जान लेते हैं, इस लेवल सात में आती है, ग्रुप बी होती है, नॉन गैजेटेड की पोस्ट ही है, सेम है, बस लेवल इसका सात है। तो यहाँ पे बेसिक पे चवालीस हज़ार नौ सौ है, डी ए आपका अठारह हज़ार आठ सौ अट्ठावन बनेगा, एक्स सिटी में एच आर ए बनेगा बारह हज़ार एक सौ तेईस, वाई सिटी में बनेगा आठ हज़ार बयासी रुपये और जेड सिटी में बनेगा चार हज़ार इकतालीस। टी ए आपका सेम रहेगा, टी ए पे डी ए जो है वो भी सेम रहेगा। टोटल आपकी जो सैलरी होगी Senior Translator की वो होगी अस्सी हज़ार नौ सौ तिरानवे रुपये एक्स सिटी में। टी पी टी ए की वाई सिटी में होगी छिहत्तर हज़ार नौ सौ बावन रुपये, वाई सिटी अदर्स में होगी चौहत्तर हज़ार तीन सौ छियानवे रुपये, जेड सिटी में होगी सत्तर हज़ार तीन सौ पचपन रुपये। आपके जो डिडक्शन होंगे दस परसेंट एन पी एस में जो जाएगा चवालीस हज़ार चवालीस सौ नब्बे रुपये जाएगा। और इसके बाद आता है आपका दस परसेंट डी ए जो इस पे लगेगा वो अठारह सौ पचासी पॉइंट आठ रुपये लगेगा। सी जी एच एस के चार सौ पचास, सी जी जी I S के साठ रुपये, प्रोफेशनल टैक्स सेम है बाकी सारे के सारे। और ये इनकम टैक्स आपको बता ही दिया है कि आपका दस परसेंट कटता है बेसिक एमोल्यूमेंट्स का, साल का जितना भी आपका बनता है बारह महीने का। तो आपको इन हैंड सैलरी पड़ेगी भाई एक्स सिटी में जो Senior Translator आएगा, जैसे दिल्ली बेंगलोर वगैरह हो गई, तो यहाँ पे चौहत्तर हज़ार एक सौ सात पॉइंट दो रुपये आपको आएंगे। और Y city T P T A में हो जाएगी सत्तर हज़ार छियासठ पॉइंट सत्तर हज़ार छियासठ पॉइंट दो रुपये। और वाई सिटी अदर्स में जो आती हैं टी पी टी ए में नहीं आती हैं, सड़सठ हज़ार पाँच सौ दस पॉइंट दो रुपये। और आपकी जेड सिटी में आएगी तिरसठ हज़ार चार सौ उनहत्तर पॉइंट दो रुपये। तो इस Senior Translator की इतनी सारी होती है। दिवाली बोनस सभी को मिलता है, बाकी अदर अलाउंस हैं, स्टेशनरी, कैंटीन और कुछ डिपार्टमेंट पर भी निर्भर करता है, आपके स्टेट पर भी निर्भर करता है।
इंक्रीमेंट की बात करें तो भाई देखो आपका मिनिमम इंक्रीमेंट लगता है पाँच सौ और मैक्सिमम होता है पैंसठ सौ आपके किसमें, आपका जो ये होता है बेसिक होता है। तो हर साल इंक्रीमेंट साल में एक बार लगता है। तीन परसेंट होता है बेसिक पे का, ठीक है जी। अभी जैसे जूनियर का अभी आपको बताते हैं आगे, ठीक है। पहला इंक्रीमेंट कब लगेगा? पहला इंक्रीमेंट लगेगा आपका एक जनवरी को। कब लगेगा? अगर आप दो जनवरी से एक जुलाई के बीच में ज्वाइनिंग करते हो तो आपका इंक्रीमेंट जो है एक जनवरी को लगेगा। मान लो अभी किसी की ज्वाइनिंग होती है इस महीने में, मई में, या फिर अगले महीने जून में, या फिर एक जुलाई तक, तो उसका इंक्रीमेंट लगेगा एक जनवरी 2024 को। लेकिन एक जुलाई 2024 को किसका लगेगा? जिसकी ज्वाइनिंग दो जुलाई से एक जनवरी के बीच में होगी। पहले जो इंक्रीमेंट लगता था 2016 से पहले, जो आपका छठा वेतन आयोग था, वहाँ पे सभी का इंक्रीमेंट एक जुलाई को लगता था। तो इसीलिए कहते हैं कि आपकी जो ज्वाइनिंग है जून से पहले अगर हो जाती है तो आपका इंक्रीमेंट जल्दी लग जाता है। अब इंक्रीमेंट समझ लेते हैं जी। पैंतीस हज़ार चार सौ यानी कि पहले जूनियर का देखते हैं, उसके बाद में सीनियर का। पहला इंक्रीमेंट आपका जो लगेगा और आपकी सैलरी कितनी बन जाएगी, यानी कि आपका बेसिक पे कितना हो जाएगा, छत्तीस हज़ार पाँच सौ, सैंतीस हज़ार छः सौ, अड़तीस हज़ार सात सौ, उनतालीस हज़ार नौ सौ, इकतालीस हज़ार सौ, बयालीस हज़ार तीन सौ, तैंतालीस हज़ार छः सौ। और फिर आठवां इंक्रीमेंट जब लगेगा तब तक तो आप सीनियर ही बन जाओगे, तो ये बनेगा चवालीस हज़ार नौ सौ। तो जो लोग सीनियर बने हैं तो वो देख लो कितने आगे पहुंच गए हैं, और जो जूनियर बने हैं तो देख लो सीनियर बंदे आपसे कितने आगे चले गए हैं एक ही एग्जाम देके। आगे बात करते हैं सीनियर की, तो भाई चवालीस हज़ार नौ सौ पहला इंक्रीमेंट, ये तो इंक्रीमेंट लगता नहीं है, बेसिक पे ही होता है। पहला जो लगेगा वो छियालीस हज़ार दो सौ से, और आप देख लो जो लास्ट वाला इंक्रीमेंट होगा छप्पन हज़ार नौ सौ तक, तो तब तक तो इनका प्रमोशन हो ही जाता है। तो ये थे आपके इंक्रीमेंट के फंडे। अब आगे देखते हैं Probation Period, ये आपका दो साल का होता है, यानी कि दो साल तक आपको Probation Period कंप्लीट होने के बाद आपको ये मान लिया जाता है कि आप पक्के एम्प्लॉय बन चुके हो। हालांकि ऐसा कोई ख़ास अंतर नहीं होता है कि, लेकिन थोड़ा सा ये होता है कि आप ये मान लो पक्के हो गए, आपकी नौकरी जो है श्योर हो गई, और उसके बाद में कुछ सुविधाएं, कुछ जिम्मेदारियां भी आपको मिल जाती हैं, ठीक है। तो दो साल का Probation Period होता है। अब देख लेते हैं भाई कि आपकी जो ये प्रमोशंस हैं वो कैसे कैसे होते हैं। तो प्रमोशन देखते हैं, junior translator level six group B non gazetted में आता है। पहला प्रमोशन जो होगा पाँच साल के बाद होगा, आप बन जाएंगे Senior Translator level सात ग्रुप बी नॉन गैजेटेड है। सीनियर का जो पहला प्रमोशन होगा उसके बाद में ये तीन साल के बाद होता है, वो बन जाएगा असिस्टेंट डायरेक्टर। ये फिर ग्रुप ए में आ जाते हैं, गैजेटेड हो जाते हैं। लेवल टेन की सैलरी हो जाती है, छः सात के बाद सीधा दस।
असिस्टेंट डायरेक्टर के बाद आता है, फिर पाँच साल का टाइम लगता है और फिर आपको बनाया जाएगा डेप्यूटी डायरेक्टर। ये लेवल ग्यारह की सैलरी है, ग्रुप ए गैजेटेड रहेगा। फिर डेप्यूटी डायरेक्टर के पाँच साल बाद, रेगुलर सर्विस के पाँच साल बाद आपको बनाया जाता है जॉइंट डायरेक्टर, लेवल बारह की सैलरी मिलती है। और फिर पाँच साल बाद उसके डायरेक्टर बनाया जाता है, लेवल तेरह की सैलरी मिलती है, ग्रुप ए गैजेटेड। इसके ऊपर और कुछ नहीं है। तो जूनियर से आप केवल क्या बन सकते हो, डायरेक्टर बन सकते हो। तो ये आपके होते हैं क्या, प्रमोशंस। आई होप आपको सारा कुछ आज समझ में आ गया होगा। इस तरह की वीडियो की बहुत आवश्यकता थी, तो जो लोग junior Translator की तैयारी कर रहे हैं, Senior Translator की तैयारी कर रहे हैं, अब उनका क्लियर हो गया होगा कि आपको क्या-क्या इसमें अपॉर्चुनिटीज़ होती है। काम की बात करें तो Translator का काम यही होता है, थोड़ा बहुत जिस तरह का आपका डिपार्टमेंट होता है, मान लो साइंस वाले डिपार्टमेंट में चले गए तो वहाँ पे आपको साइंटिफिक जो है translation होगा, और कुछ प्रशासन जैसे डिपार्टमेंट में चले गए तो वहाँ पे प्रशासनिक आपका जो अनुवाद आपको करना पड़ेगा। तो इस तरह के डिपार्टमेंट पर भी निर्भर करता है कि आपको किस तरह का काम दिया जाता है। बाकी आपको तिमाही बैठक करानी होती है, तिमाही रिपोर्ट आपको सबमिट करानी होती है। तो ये सारी चीज़ें जो है आप डिपार्टमेंट में जाने के बाद समझ जाएंगे। लेकिन जो बेसिक चीज़ें थी, ज़रूरी चीज़ें थी, वो हमने आपको बता दी हैं। तो आगे अगली वीडियो में और क्या कुछ इस तरह का एक्साइटिंग लेके आते हैं वो देखना होगा। बाकी आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा कि जूनियर और Senior Translator की Job Profile कैसी होती है।